Hello friends, welcome to Gargi classes. The Indian Express editorial discussion में आज 3 सितंबर 2020 के अपन इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे। तो देख लेते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं। पहला आर्टिकल है ये टेलीकॉम सेक्टर से रिलेटेड। टेलीकॉम सेक्टर के ऊपर अभी रिसेंटली एक, अ, सुप्रीम कोर्ट का रिसेंट वर्डिक्ट था जिसमें उनको जो उनकी, अ, एडजस्टेड ग्रोस रेवेन्यू थी उसके बेसिस पे उनको कुछ रीपे करना था गवर्नमेंट को, उससे रिलेटेड। तो वहाँ देखेंगे कि अभी उनको रिलीफ दी गई है कोविड नाइन्टीन की वजह से प्रॉब्लम्स का सामना करते हुए, और पहले भी कुछ क्राइसिस का सामना टेलीकॉम सेक्टर कहीं ना कहीं कर रहा था जब से रिलायंस जियो ने डिसरप्टिव स्टेप्स लिए हैं तब से लेके अब तक। ठीक है, ये देखने की कोशिश करेंगे। दूसरा अपन ये देखेंगे रिलीज, आ, रिलीजिंग काफिल खान। ठीक है, ये डॉक्टर, ये डॉक्टर हैं एक मेडिकल कॉलेज में गोरखपुर में। तो इन्होंने एक स्पीच दिया था रिसेंटली जो, अ, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था और साथ में एनआरसी इम्प्लीमेंटेशन हो रहा था उससे रिलेटेड। तो उसमें इनो, इनको एक तरीके से जो नेशनल सिक्योरिटी एक्ट जो है, एनएसए एक्ट, उसके अंडर में इनको डिटेन किया गया था, उससे रिलेटेड ये आर्टिकल है। अच्छा आर्टिकल है, इसमें देखेंगे कुछ काम की बातें। ये साथ में ये थर्ड आर्टिकल जो रहेगा वो रहेगा वॉल विद द विंडो। अभी जो कोविड नाइन्टीन क्राइसिस आए हैं इनमें इंडिया के लिए क्या अपॉर्चुनिटी है, क्या किया जा सकता है जिससे कि जो आज तक लैक्यूना, जो कमियां रही हैं Indian economical point of view से देखें या स्ट्रेटेजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो क्या-क्या रिफॉर्म्स किए जा सकते हैं जिससे कि एक ब्राइटन फ्यूचर इंश्योर किया ज-, किए, करना आसान हो सके। फिर आर्टिकल अपन डिस्कस करेंगे आइडिया पेज से एक, द डिजिटल ओवर प्रॉमिस। ठीक है, तो इसमें ये देखेंगे कि आज के टाइम पे जो एजुकेशन की बात की जा रही है और उसमें भी ऑनलाइन एजुकेशन को प्रमोट करने की बात कर रहे हैं, तो उसके लिए पहले क्या-क्या स्टेप्स लिए गए हैं गवर्नमेंट्स के द्वारा, और सेकंड अभी जो गवर्नमेंट जो कुछ करना चाह रही है उसमें कितना कहना और करने में कितना गैप है, वो अपन आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे। अच्छा आर्टिकल है। और लास्ट में फिर आर्टिकल ये डिस्कस करेंगे a unity of purpose. Basically जो पार्लियामेंट्रियन जो कमेटीज़ होती हैं उनकी फंक्शनिंग किस तरीके से होती है, वहाँ पर क्या कन्वेंशंस है, क्या प्रैक्टिस अडॉप्ट की हुई है, उनको लेकर के बात करेंगे। आज अपन इन पांचों आर्टिकल्स की बात करेंगे। बाकी आर्टिकल्स मुझे इतने इंपॉर्टेंट लगे नहीं, आप एक बार चाहो तो फिर भी देख लेना। चलिए फर्स्ट आर्टिकल अपन देखते हैं, द डिजर्व्ड रिप्राइव। अभी जो सुप्रीम कोर्ट का रिसेंट वर्डिक्ट आया है जिसमें एडजस्टेड ग्रोस रेवेन्यू से रिलेटेड जो केस है उसमें सुप्रीम कोर्ट ने रिलैक्सेशन दिया है टेलीकॉम कंपनीज को। उसमें ये कहा है कि आपके जो ड्यूज़ हैं, आपके ऊपर जो फाइन लगाया गया है या फिर आपके जो एक टैक्स फॉर्म में आपको जो गवर्नमेंट को देना है उसमें रिलैक्सेशन मिला है टेलीकॉम कंपनीज को। और ये कहा है कि आप 10 साल के 10 इयर्स के स्पैन में आप रीपे कर सकते हो जो भी ड्यूज़ हैं। ठीक है, तो ये जो एक अनसर्टेनिटी बनी हुई थी टेलीकॉम कंपनीज के लिए वो कहीं ना कहीं ख़त्म होती हुई दिखाई देती है। और एक लॉन्ग स्टैंडिंग डिस्प्यूट था गवर्नमेंट और टेलीकॉम कंपनीज के बीच में, वो ख़त्म होता है इस वर्डिक्ट के साथ में। टेलीकॉम ऑपरेटर्स जो हैं उनको ये कहा गया है कि आप 10% तो अभी आने वाली जो मार्च 21 है तब तक आपको देना है, और रिमेनिंग पार्ट जो भी होगा उसको एनुअल इंस्टॉलमेंट्स में कन्वर्ट कर दिया जाएगा फ्रॉम मार्च 2022 से। ठीक है, एयरटेल भारती की बात की जाए, भारती एयरटेल ने अभी तक उस उन पे जो एडजस्टेड ग्रोस रेवेन्यू का ड्यू था टोटल वो था 43,980 करोड़। उसमें से एयरटेल भारती एयरटेल ने अभी तक 18,000 करोड़ तो रीपे कर दिया। सिमिलरली अगर वोडाफोन आइडिया की बात करें तो उन्होंने अपने टोटल ड्यूज़ जो कितने थे 58,254 करोड़, उनमें से 7,800 करोड़ उन्होंने हैंड ओवर कर दिए हैं गवर्नमेंट को। पर उनके पास में जो धीरे धीरे देखो, एक तो कोविड नाइन्टीन की वजह से देखो फाइनेंशियल क्रंच आ गया है, दूसरा टेलीकॉम सेक्टर ऑलरेडी डिस्ट्रेस का सामना कर रहा था, तो इस वजह से ये कंपनीज एक रिव्यू पिटिशन इन्होंने डाली थी सुप्रीम कोर्ट में कि भाई हमें कुछ रिलैक्सेशन तो दो। तो ये जो वर्डिक्ट आया है जिसमें टेलीकॉम कंपनीज को अपना ड्यू पे आउट करने के लिए 10 साल का टाइम दिया गया है, तो ये अपने आप में एक अच्छा कदम है। पर साथ में अभी अगर कैश फ्लो की बात देखें, इमीडिएट कैश फ्लो की बात देखें, जहां पर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ रहा है इन टेलीकॉम कंपनीज़ को, तो वो उस लिमिट को भी कंसिडर किया है यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने अपने वर्डिक्ट में। ये एक वर्डिक्ट है जिसकी वजह से इनके ऊपर जो प्रेशर बन रहा है, रिपीटेड जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं इनकी वजह से, तो वो कहीं ना कहीं ईज आउट होता हुआ दिखाई देता है। टेलीकॉम कंपनीज जो हैं वो गवर्नमेंट और टेलीकॉम कंपनीज दोनों मिलकर के कहीं ना कहीं डिमांड तो ये कर रही थी कि 15 से 20 साल का टाइम हमें दे दिया जाए जिससे कि हम इजी वे में रीपे कर सके ये जो भी ड्यूज़ हैं। बट रिलीफ जो पीरियड अभी सुप्रीम कोर्ट ने एक अवेल किया है वो कहीं ना कहीं 10 साल ही किया है, तो थोड़ा बहुत कम किया कर कम कर पाए हैं। तो ये जो वर्डिक्ट है इसने जो इमीडिएट स्ट्रेस है ऑपरेटर्स पे उसको तो कहीं ना कहीं ईज आउट किया है, रिड्यूस किया है, और पर इसके साथ साथ में कुछ डाउट्स हैं वो कंटिन्यू बने रहते हैं। स्पेसिफिकली अगर बात की जाए वोडाफोन और आइडिया के फ्यूचर पे, क्योंकि इसकी फाइनेंशियल पोजीशन जो है वोडाफोन की, आइडिया की, वो अभी ठीक नहीं है। साथ में कुछ कंसर्न्स और बढ़ जाते हैं जब टेलीकॉम सेक्टर की तरफ देखें तो डिओपोली की तरफ जाने की कोशिश हो रही है। That means अगर वोडाफोन इस सेक्टर से निकल जाता है तो केवल भारती एयरटेल और दूसरी तरफ रिलायंस जियो, ये बड़े प्लेयर रह जाएंगे और इनमें से रिलायंस जियो है वो स्ट्रॉन्गर प्लेयर रह जाएगा। तो कहने का मतलब यहाँ पर अपने पास में कंपटीशन और एक ऑप्शन की वायबिलिटी या ऑप्शंस की कमी आने का स्कोप बना रह रहा है।
अगर वोडाफोन का एग्जिस्टेंस की बात करें तो वो डिपेंड करती है कि प्रोमोटर्स कितना एडिशनल कैपिटल पंप करते हैं वोडाफोन की तरफ, वो एक देखने वाली बात है। साथ में इंडस्ट्री को अगर स्टेबलाइज करके रखना है, जिसमें आज जो ब्रूटल प्राइस वॉर चल रहा है कि कौन सस्ते में डेटा अवेलेबल करा रहा है, जो पिछले कुछ सालों में देखा गया है जब से रिलायंस जियो लॉन्च हुआ है, क्योंकि रिलायंस जियो ने आते ही एक साल तक फ्री में डेटा एक्सेसिंग दी थी फोर जी, ठीक है, तो उसकी वजह से जो प्राइसेस हैं वो बहुत ज़्यादा डिक्लाइन कर गए। तो इस वजह से टैरिफ्स की वजह से जो पैसा इकट्ठा होना था, रिचार्ज जो कराते हैं लोग या फिर जो भी प्रीपेड पोस्टपेड प्लान लेते हैं उनसे, इसकी वजह से इनके पास रेवेन्यू की कमी आ गई। और कॉन्सिक्वेंस क्या हो रहा है अभी, कॉन्सिक्वेंस अपन ये देख सकते हैं कि जो एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र, एक यूज़र से कितने पैसे एक रेवेन्यू के फॉर्म में टेलीकॉम कंपनीज कमा रही हैं, वो धीरे धीरे अब राइज होती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि कंपनसेशन तो कहीं ना कहीं से लेना पड़ेगा। तो वो एक बात, ये कंसर्न ही कॉन्सिक्वेंस फॉर्म में अपन देख सकते हैं। अगर अपन देखें एक और क्रिटिकल इशू इसी सेगमेंट में, ये तो चलो ठीक है आपने जो ड्यूज थे उनको रीपे करने की बात कर दी, अब इसके ही इक्वली एक और क्रिटिकल इशू है, वो है स्पेक्ट्रम को सेल आउट करना। अब इसमें जो कोर्ट ने बहुत बार इस चीज़ को लेकर के क्वेश्चन उठाए हैं कि भाई जो जो स्पेक्ट्रम है टेलीकॉम्स के पास में, टेलीकॉम कंपनीज के पास में जिन्होंने गवर्नमेंट से खरीद लिया है, और वो टेलीकॉम कंपनीज अगर इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के अंडर में, मतलब अंडर प्रोसेस है इन आईबीसी के अंडर में, तो क्या वो उन टेल उन स्पेक्ट्रम्स को ऑक्शन कर सकते हैं, क्या उनकी नीलामी कर सकते हैं बिना गवर्नमेंट को ड्यूज़ पे किए? मतलब कि उनके ऊपर कर्जा भी बहुत ज़्यादा हो गया, ड्यूज़ भी बहुत सारे हो गए जो गवर्नमेंट को उनको पे करना है, और उनको पैसों की भी कमी आ रही है। तो एक तरीके से गवर्नमेंट के अगर रिपे नहीं कर पा रहे हैं तो वो आईबीसी कोड के अंडर में अंडर प्रोसेस चली जाएंगी। तो उस केस में क्या उनके पास में जो स्पेक्ट्रम है जो उन्होंने पास्ट में ख़रीदे थे, क्या उनको वो ऑक्शन आउट कर सकते हैं? तो ये जो चीज़ है ये कहीं ना कहीं अब एनसीएलटी के पास में पड़ी है, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के पास में है, वो ही इसको डिसाइड करेगा कि ऐसा हो सकता है या नहीं। अभी क्या है, रिसेंटली रिलायंस कम्युनिकेशन अनिल अंबानी का आपने केस सुना होगा, जिनको आईबीसी के सामने समन किया गया है और उन, उन्होंने जो गारंटी दी थी अपनी खुद की पर्सनल एसेट्स के बेसिस पे कि भाई रिलायंस कम्युनिकेशन को आप पैसे दो, उसके बेसिस पे मैं गारंटी देता हूँ आपको, तो उनको समन किया गया था क्योंकि वो कंपनी फेल हो गई। ये अभी रिलायंस जियो से पहले एक रिलायंस कम्युनिकेशन भी, रिलायंस की सिम आई थी, आपको पता हो तो जीएसएम की, उन्होंने भी एक डिस्ट्रप्टिव काम ही किया था, बहुत सस्ते में लोन, मतलब बहुत सस्ते में बातें करना, रात को ग्यारह बजे से सुबह छः बजे तक का, आपको याद होगा I guess.
2006 के आस, 2007-8 के आसपास में आई थी ये कंपनी, फिर पाँच छः चार पाँच साल काम किया, फिर वो कोलैप्स ही हो गई बिल्कुल। तो चलिए अपने पॉइंट की तरफ वापस आते हैं। तो इशू ये जो स्पेक्ट्रम वाला आता है वो कब निकल के आता है कि जब गवर्नमेंट ने जो रिलायंस कम्युनिकेशन से रिलेटेड जितने भी एसेट्स थे उनसे ड्यूज़ को रिकवर करने की जब बात की, तो जब रेजोल्यूशन प्रोसेस की तरफ जब गए तो उन्होंने ये देखा कि जो फाइनेंशियल क्रेडिटर्स हैं वो इंटरेस्टेड ही नहीं है, गवर्नमेंट भी इंटरेस्टेड नहीं है कि वहाँ से पैसा निकाला जाए। क्योंकि अगर आप देखोगे कि जो जो एसेट्स आप एक तरीके से रिजॉल्व कर रहे हो या फिर उनको सेल आउट कर रहे हो, तो उनकी वैल्यू एटलीस्ट उतनी तो होनी चाहिए जितना कि लोगों ने उधार दिया था, जिन जो क्रेडिटर्स का पैसा निकाल सके। तो वो अगर वायबल नहीं दिखता है ऑप्शन, पैसे निकलते हुए नहीं दिखते हैं, तो क्यों बेचेगी गवर्नमेंट? तो ये एक बड़ा सवाल निकलता है। यहीं से एक चीज़ ये निकलती है कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जो है वो कहीं ना कहीं जो क्लेम किया जा रहा है, बहुत सारे जो क्रेडिटर्स हैं, क्रेडिटर्स देखो एक तो पैसे देने वाले होते हैं, लोन देने वाले, और दूसरे जो फिजिकल एसेट्स देने वाले होते हैं कि भाई आप यहाँ से हमारे सामान उठा ले जाओ, मकान बना लिया आपने या फिर कोई भी आपने टावर बना लिया, कोई भी ऑफिस बना लिया, तो उसका जो रिक्वायरमेंट है कंस्ट्रक्शन मटेरियल वो आपने बिना पैसे के एक तरीके से वैसे उठाया। तो क्रेडिटर्स की दो कैटेगरी हो गई। तो आपने यहाँ पर जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं वो कहीं ना कहीं इस चीज़ को डिसरिगार्ड कर रहे हैं कि जो आप एक हायरार्की डिसाइड करते हो अंडर आईबीसी सेक्शन 53, ठीक है, 53 जो सेक्शन है इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के अंडर में, उसमें जो क्लेम देते हैं वो कि भाई ज़्यादा प्रायोरिटी देनी होती है जो कॉमर्शियली या फिर जिन लोगों ने लोन दिया है, फॉर एग्जांपल बैंक्स, फिर उसके बाद में लिस्ट बनती है, तब जाता है कि हाँ भाई फिजिकल एसेट्स किसने सपोर्ट किए हैं, कौन से क्रेडिटर्स हैं। तो इसको कहीं ना कहीं गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स कहीं ना कहीं एक डिसरिगार्ड करते हैं, ज़्यादा इसको लेते नहीं है कंसिडरेशन में। तो यहाँ पर सवाल उठ के आता है कि स्पेक्ट्रम का जो ऑनरशिप की बात हो रही है कि यहाँ पर जो telecom companies insolvency bankruptcy code के अंडर में जा रही है, क्या वो स्पेक्ट्रम सेल आउट कर सकती है कि नहीं? ये जो सवाल है ये दूसरे नेचुरल रिसोर्सेज पे भी तो है जो पब्लिक नेचुरल रिसोर्सेज हो गए। तो इस तरीके से कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि गवर्नमेंट जिन अदर सेक्शंस में जो अलग डिपेंडेंट सेक्टर्स है जहाँ पर लाइसेंस देती है, परमिट देती है, वहाँ पर भी ये क्लैरिटी आनी ज़रूरी है कि भाई अगर कोई बैंकरप्ट कंपनी है, प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट बहुत ज़्यादा है, तो वो किस तरीके से इन इश्यूज़ को टैकल करेंगे। तो ये एक एडवर्स कॉन्सिक्वेंस होता हुआ दिखाई देता है जो सेक्टर्स गवर्नमेंट की लाइसेंसिंग पे डिपेंड करते हैं।
ओके, तो इस तरीके से अगर देखें तो अभी एक बार तो सुप्रीम कोर्ट ने ये जो कुछ वर्डिक्ट दिया है ये अपने आप में अच्छा है, और डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन है उसके हाथ में पावर्स हैं कि वो अप्रूव करे कि लाइसेंस को ट्रांसफ़र करना या फिर स्पेक्ट्रम को ट्रांसफ़र करना। बट अभी देखा जाए तो रिलायंस कम्युनिकेशन के केस में डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऐसा कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया है कि भाई आप अपनी चीज़ों को सॉर्ट आउट करने के लिए स्पेक्ट्रम को सेल आउट कर सकते हो या नहीं कर सकते। तो ये एक अनसर्टेनिटी अभी भी बनी हुई है। ड्यूज से रिलेटेड तो सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट अच्छा दे दिया, बट ये जो स्पेक्ट्रम वाली बात है ये अभी भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम में फंसी हुई है। तो पॉसिबिलिटी ये है कि आने वाले टाइम में फिर से ये कोर्ट में जाए। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। रिलीजिंग काफील खान। अभी जो recently high Allahabad high court ने जो डिटेंशन में चल रहे थे काफील खान, जो कि गोरखपुर बेस्ड एक बीआरडी मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल के डॉक्टर थे, इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था, एक स्पीच दिया था, किस पे, जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया और नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स के बेसिस पे जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जो प्रोटेस्ट रजिस्टर किया था स्टूडेंट्स ने, उसको सपोर्ट करने के लिए। तो उस बेसिस पे जो यूपी गवर्नमेंट थी उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी एक्ट को इम्पोज किया और उसके बेसिस पे इनको डिटेंशन में ले लिया। किसको? काफिल खान को। अब हाई कोर्ट में जैसे ही ये बात पहुंची तो हाई कोर्ट ने इस पूरे इशू को, इस पूरे मैटर को इन्वेस्टिगेट किया, करवाया, तो पता पड़ा कि ये जो स्टेटमेंट थी, स्पीच था, ये a call for national integrity और यूनिटी के लिए था। यहाँ पर इस पूरे स्पीच में ऐसा कोई भी पार्ट नहीं था जो कि एक हेट्रेड या वायलेंस को प्रमोट करे। दो जजेस की बेंच बैठी थी, तो उन्होंने डॉक्टर के डिटेंशन से रिलेटेड जो एनएसए को इम्पोज किया गया उसके दो महीने बाद में, मतलब स्पीच दे दिया और उसके दो महीने बाद में ये जो एनएसए बेस्ड डिटेंशन जो लिया गया, उनको ले, ले गए, डिटेंड कर दिया गया था, तो वो दो महीने बाद में हुआ। तो दो जजेस की बेंच ने क्या कहा, ये लॉ के पॉइंट ऑफ व्यू से बैड कंडक्ट है। अगर किसी भी स्पीच के अगर सेलेक्टिव रीडिंग आप करते हो तो आप स्पीच के बारे में पूरी चीज़ें नहीं समझ पाते हो, ट्रू इंटेंट को नहीं समझ पाते हो। ये चीज़ यहाँ पर इलाहाबाद हाई कोर्ट की टू जजेस की बेंच ने कहा। कंप्लीट रीडिंग किसी भी स्पीच की बहुत ज़रूरी है और अब जब तक अपन कंप्लीट रीडिंग नहीं करेंगे तो उसका बेसिक आइडिया नहीं निकल के आएगा। और इस पूरे स्पीच की जब रीडिंग पूरी की गई है तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं निकल के आता जो कि हेट्रेड या वायलेंस को प्रमोट करता हो।
तो यहाँ पर ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ जो है वो कहीं ना कहीं वायलेट होती हुई दिखाई गई है खान की जो अरेस्ट हुई उसमें। और साथ में एनएसए का जो सब्सिक्वेंट है, मतलब जहाँ पर कहीं ना कहीं ये एक ड्रैकोनियन लॉ है। ड्रैकोनियन लॉ इसलिए बोला गया है क्योंकि स्टेट जो है इसका मिसयूज करता है सिटीजन्स का जो राइट है under, under article 19 of our Indian Indian constitution, citizens right to free speech और डिसेंट, इसको दबाने के लिए गवर्नमेंट इस ड्रैकोनियन लॉ का यूज़ करती है रिपीटेडली। ये बहुत बार होता रहा है। 1962 में केदारनाथ सिंह का एक केस था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि आप सेडिशियस एक्टिविटीज़ उनको कंसिडर करो जो पब्लिक डिसऑर्डर या वायलेंस क्रिएट करने में काम करे। ये सुप्रीम कोर्ट ने 1962 में बोल दिया था। तो यहाँ पर ये बात आती है कि रिसेंट टाइम्स में जो स्टेट अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के प्रोविजंस को फ्रीक्वेंटली इन्वोक किया है, जिससे कि फ्री स्पीच को भी इन्होंने बहुत बार क्रिमिनलाइज किया है और डिसेंट को भी दबाने की कोशिश की है कि कोई अगर सरकार के खिलाफ बोले तो उसको सप्रेस करने की कोशिश की है। जुडिशरी जो है यहाँ पर कहीं ना कहीं हेल्प करती हुई दिखाई देती है एग्जीक्यूटिव्स का, स्पेसिफिकली बात की जाए लो, लोअर कोर्ट्स, क्योंकि लोअर कोर्ट्स के पास में पास में एक जल्दी से एक तो प्रेशर होता है, तो वहाँ पर जो बेनिफिट ऑफ डाउट जो होता है ना वो स्टेट के फेवर में चला जाता है, तो जो एनएसए का जो इम्पोजिशन होता है उसको वैलिडिटी मिल जाती है। और जैसे कि आपको पता होगा आर्टिकल 22 जहाँ पर डिटेंशन की बात की जाती है, प्रिवेंटिव डिटेंशन या फिर किसी भी तरीके से, तो उनको डिटेंड किया जाता है तो 24 घंटे के अंदर अंदर किसी मजिस्ट्रेट के पास में जाना होता है, और मजिस्ट्रेट अगर अप्रूवल कर दे कि भाई एकदम सही लीगल वे के अंदर ही अरेस्ट किया गया है, तो उनको अगर अरेस्ट कर लिया किसी को, जैसे खान को, डॉक्टर खान को किया, तो लोअर कोर्ट ने बेनिफिट ऑफ डाउट दे दिया स्टेट को, तो डिटेंशन हो गया। फिर उसके बाद में प्रोसेस आगे बढ़ती गई और आज 7 महीने बाद में खान, जो डॉक्टर खान थे, खान है, उनके अरेस्ट को कहीं ना कहीं इलाहाबाद हाई कोर्ट ने रिजेक्ट किया है। तो जो स्टेट है वो इस ड्रैकोनियन लॉ का रिपीटेडली यूज़ करता रहता है। अगर अपन देखें प्रीवियस 10 केसेस का जो इस साल में इन्वोक हुए हैं फ्री स्पीच और डिसेंट को लेकर के, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के बहुत सारे वर्डिक्ट अगर देखें तो 4 ही ऐसे केसेस हैं जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने right for this free speech और जो इस चीज़ को लेकर के जो लोगों ने डिसेंट शो किया है अपना, उस उनमें उनको रिलीफ मिली है। बाकी 6 केसेस ऐसे हैं जहां पर सेंटर एक डिफेंडेंट पार्टी थी तो वहां पर पिटिशनर्स को कोई रिलीफ नहीं मिली। तो कहने का मतलब ये है कि जो स्टेट हाई कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट जो काम करते हैं, for example Allahabad high court, इनको क्रेडिट देने की ज़रूरत है जिन्होंने एक ये जो डिस्क्विटिंग जो पैटर्न चल रहा था इसको ब्रेक किया।
जो एक ट्रेंड, ट्रेंड चल रहा था, जो दस, एक दस केसेस का एग्जाम्पल लिया सुप्रीम कोर्ट का, उसको ब्रेक किया और एक टेम्पलेट दिया है दूसरे कोर्ट्स को कि आप भी इस तरीके की कंडक्ट को फॉलो कर सकते हो जिससे कि लोगों के या सिटीजन्स के फंडामेंटल राइट्स को प्रिजर्व किया जा सके और स्टेट जो एनक्रोच कर रहा है इन राइट्स को, इससे स्टेट को रोका जा सके और आउटडेटेड लॉज को कैसे भी करके स्ट्रक डाउन किया जा सके। ठीक है, तो ये अपने आप में एक क्रूशियल टाइम है जहां पर डिसेंट के लिए जो स्पेस है वो कहीं ना कहीं कम होता हुआ दिखाई दे रहा है, तो हमें इस स्पेस को प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है क्योंकि डेमोक्रेसी है। डेमोक्रेसी में देखो सबसे पहले आती है थीसिस, फिर आती है एंटीथीसिस और इन दोनों में से निकलता है फिर सिंथेसिस। एक बात बोली जाती है, उसका ऑपोजिशन होता है और फिर उन दोनों में से बेटर आउटकम जो होता है वो हमारे लिए बेटर होता है अल्टीमेटली, जिसको हम पॉलिसी फॉर्मुलेशन में यूज़ करते हैं। इसी से रिलेटेड वो अपन पार्लियामेंट्री कमेटी का वाला आर्टिकल भी डिस्कस करेंगे। उससे पहले ये देख लेते हैं दो आर्टिकल्स और। पहला है नेक्स्ट आर्टिकल अपना wall with a window, Manish Sabharwal के द्वारा लिखा हुआ ये आर्टिकल है। देखो यहाँ पर एक ये छोटा सा एनेक्डोट बताते हैं। अमेरिका में जो ओपियोइड क्राइसिस आया था 1995 में, जिसमें डॉक्टर्स और मेडिकल स्टूडेंट्स ने एक चीज़ के लिए अपने आप को कन्विंस कर लिया कि भाई चार चीज़ तो होती हैं किसी भी चीज़ की, किसी भी बीमारी के चार साइंस, साइंस तो होते हैं, एक तो टेम्परेचर, एक पल्सेस, एक ब्रीदिंग रेट और एक ब्लड प्रेशर। इनके अलावा पांचवा वाइटल साइन भी होता है दर्द के बारे में सोचना, थिंकिंग ऑफ पेन, कितनी परेशानी, कितनी पीड़ा, ठीक है, साइकोलॉजिकल पेन जिसको बोलते हैं। तो इस तरीके से पांच वाइटल चीज़ों के बारे में बोला। तो कहने का मतलब ये है कि मेडिकल साइंस ने भी रिकॉग्नाइज कर लिया है कि भाई पेन किलर ज़्यादा देना जो है वो भी घातक होता है। शॉर्ट टर्म में तो ठीक है, बट लॉन्ग टर्म में इग्नोरेंस को, और अगर इस चीज़ को कंटिन्यू करते हो इग्नोरेंस बेस्ड आप पेन किलर देते जाते हो देते हो, वो भी अपने आप में एक डेंजर बन के आता है। कहने का मतलब पेन को सोचा तो पेन किलर लिया तो उसके भी रेपरकशंस आपको लॉन्ग टर्म में देखने पड़ते हैं। कोविड ने भी ऐसा ही एक इकोनॉमिक पेन क्रिएट किया है। हिस्ट्री सजेस्ट करती है कि जो आज की सर्कमस्टांसेस हैं वो बहुत लंबे टाइम तक कहीं ना कहीं अपना इफेक्ट शो करेंगी। हिस्टोरियन है फर्नांड ब्रंडल, उन्होंने एक वार्निंग दी थी against the fireflies and fourth, जिसमें आज के टाइम पे जो सिचुएशन है वो कहीं ना कहीं लंबे टाइम तक चलेगी। और दूसरा जो सिचुएशन है ये कोई आज ही की बनी हुई नहीं है, पहले भी ये एग्जिस्टेंस में थी।
आज जो पॉलिसीज प्रेजेंटिज्म है जिसमें ये कंसिडर किया गया है, एक बिलीफ निकल के आ रहा है कि भाई आज की जो सर्कमस्टांसेस है वो अपने आप में यूनिक है, परमानेंट है, अनप्रेसिडेंटेड है। अगर ऐसा सोच के चलोगे तो ये हेल्पफुल नहीं होगा। कामनेस is power, calmness अपने आप में बहुत बड़ी ताकत होती है, शांति से काम लो। कोविड जो है वो ख़त्म होगा डेफिनेटली। हाँ ये बात ठीक है, जो प्रीवियस क्वार्टर है जिसमें अभी अपन ने देखा इकोनॉमिक ट्रेंड जीडीपी कॉन्ट्रैक्ट कर रही है 25% से, तो लास्ट क्वार्टर अपने आप में यूनिक है क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हुई है, पर कोविड नाइन्टीन ने पॉलिसी विंडो भी ओपन किया है जो कि बहुत सालों से रिफॉर्म्स बाकी थे, वो रिफॉर्म्स आप ले सकते हो अब। ठीक है, जैसे कि अभी आपने पढ़ी होगी आज की न्यूज़ जिसमें कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है, जिसमें गवर्नेंस, परफॉर्मेंस और अकाउंटेबिलिटी बेस्ड ब्यूरोक्रेसी को, ब्यूरोक्रेसी की सॉर्टिंग की जाएगी। तो चलिए वो तो खैर अलग बात है। कहने का मतलब कोविड नाइन्टीन ने एक क्राइसिस के साथ में अपॉर्चुनिटी भी क्रिएट की है। तो जो कोविड नाइन्टीन का पेन है वो रियल है, अनप्रेसिडेंटेड, अनप्रेसिडेंटेड और एक्सपेक्टेड है, क्योंकि इसको अपन देख भी पा रहे हैं। जीएसटी शॉर्टफॉल के बारे में अपन ने देखा 3 लाख करोड़ का लॉस हो रहा है, बेड लोन्स हैं वो भी 3 लाख करोड़ तक बढ़ेंगे और 25% तक का जीडीपी कॉन्ट्रैक्शन अभी रिपोर्ट्स में देखा जा चुका है। तो इस तरीके से देखें तो ये कोई हमारे पूरे प्लेनेट के लिए कोई सरप्राइजिंग नहीं बोल सकते इसको कि हाँ एक क्वार्टर का या एक साल का गैप आ गया, क्योंकि प्लेनेट की एज तो बहुत बड़ी है, 4.6 बिलियन ईयर्स ओल्ड है अपना अर्थ तो। तो इस तरीके से ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ऐसे क्राइसिस आते रहते हैं। तो मॉडर्न इकोनॉमीज़ जो है वो कहीं ना कहीं एक नदी की तरह बहती रहती हैं, इनमें तो लगातार पैसा आता रहे जाता रहे तब तो इकोनॉमीज़ स्केल अप होती रहती हैं। पहले क्या था, आप घरों में पैसे रख लेते थे, खरीद मतलब कोई भी सामान स्टॉक कर लिया। अब सेविंग्स की बजाय सर्कुलेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज शेयर होल्डर्स की बजाय किसी को भी कंपनी के एम्प्लॉय को सैलरी मिलती है तो वो कस्टमर देता है। क्या बात करते हैं अपन, कंजम्पशन लेड इकोनॉमिक ग्रोथ। तो कंजम्पशन तो कंज्यूमर, अब कस्टमर ही अगर आपकी कंपनी के नहीं होंगे तो आपके कंपनी का प्रोडक्ट ही नहीं बिकेगा, और प्रोडक्ट नहीं बिक रहा तो सैलरी कहाँ से दोगे। तो आज के टाइम पे रिवर्स सिस्टम है भाई, लेक सिस्टम नहीं है। बैंकों के पास में लैंड करने की पावर है पर स्पेंड नहीं कर सकते, वो खुद से खर्चा नहीं कर सकते, वो उधार दे सकते हैं। उधार देंगे तभी तो इकोनॉमिक का जो साइकिल है, जो नदी है इकोनॉमी की, वो बहना शुरू होगी। तो लॉकडाउन जो है इसने कहीं ना कहीं फोर्स किया है, प्रेशराइज किया है कस्टमर्स को कि वो स्ट्राइक करें, पेन्स को फेस करें। और वो भी सबसे इंपॉर्टेंट पेन कौन सा देखा गया, अनएम्प्लॉयमेंट, जो 8 से 28% तक बढ़ चुका है।
तो ये जो डेटा है ये चलो ठीक है कि 8 से 28% इंक्रीज हुआ है अनएम्प्लॉयमेंट, पर ये प्रिसाइज तो आप बोल सकते हो जिस डेटा या फिर जिस सैंपल सेट को आपने पिक किया है वहाँ पर आपने एक्यूरेसी दिखाई है, पर इनकम्प्लीट है, क्योंकि देख जैसे कि अपन ने देखा था कि इनफॉर्मल सेक्टर जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं, जो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, उन लोगों ने कितने हार्डशिप का सामना किया है वो कंसिडर्ड कंसिडर ही नहीं किया जाता है इस डेटा के अंदर। लास्ट क्वार्टर अपने आप में यूनिक रहा है कि भाई शॉर्ट टर्म में अपने आप में एक अनमोल्डेबल सिचुएशन आई है। तो यहाँ पर तीन सवाल अभी भी खड़े रहते हैं, इंपॉर्टेंट है कि भाई क्या हम स्टार्ट में हैं, क्या हम मिडिल में हैं, या फिर वायरस एंड हो चुका है, कोई क्लैरिटी नहीं है। तो यहाँ पर ये जो मैटर है ये अपने आप में और ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है जब हम हमारी जो कंपनीज या फिर इंडिविजुअल जो अनएम्प्लॉयड हैं, जो जॉब करना चाहते हैं, जहाँ पर घरों में पैसा नहीं आ रहा है, इकोनॉमिक क्राइसिस का सामना कर रही है, वहाँ पर अनसर्टेनिटी कंटिन्यू बन रही है, मतलब टेंटेटिव केवल आइडिया बेसिस काम हो रहे हैं। और अगर पैसा किसी के पास आ गया तो वो ध्यान दे रहा है केवल सेविंग्स पे कि भाई पता नहीं आने वाले टाइम पे और कितना ख़राब टाइम आए। तो अल्टीमेटली प्रॉब्लम क्या आ रही है, इकोनॉमी की साइकिल की, लोअर डिमांड की प्रॉब्लम आ रही है। अब लोअर डिमांड हो रही है तो बेनिफिट कहीं ना कहीं एक आ रहा है, वो ये कि एनवायरनमेंट जो है वो कहीं ना कहीं अपने आप को इम्प्रूव कर पाया है। आपने न्यूज़ भी पढ़ी होगी लॉकडाउन के टाइम पे जो एनिमल्स थे वो स्ट्रीट्स में घूम रहे हैं, और बातें क्या निकल के आ रही थी कि आज चलो ठीक है इंसान कैसे रहते हैं हम ऐसे देख के आते हैं, लोग तो जनरली तो इंसान जाता है जंगलों में देखने के लिए। तो कहने का मतलब एक पैराडॉक्स निकल के आया कि एक तरफ एनवायरनमेंट बेटर हुआ तो इकोनॉमी लॉस कर गई। और अभी तक अपन ने बहुत से आर्टिकल्स भी डिस्कस किए हैं कि एनवायरनमेंट और इकोनॉमी दोनों को हैंड इन हैंड चलना पड़ेगा। सस्टेनेबल एनवायरनमेंट, सस्टेनेबल डेवलपमेंट अगर इंश्योर करना है तो economic growth should go with hand in hand with environment. अपने को ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी। फाइनली अगर देखें तो इसका इफेक्टिव सॉल्यूशन हमने को ढूंढना पड़ेगा। अभी तक वो भी अवेलेबल नहीं है कि भाई ऐसे प्रोफेशंस जहां पर सोशल डिस्टेंसिंग प्रॉपर मेंटेन नहीं की जा सकती, जहां पर वैक्सीन्स अभी तक भी नहीं आए हैं, वो कैसे काम करेंगे। For example fastest growing segments, labour market, जहां पे सेल्स में काम होता है, customer service, logistic, hospitality, construction, ये जो एक्टिविटीज़ फिर से रिवाइव हो रही हैं, उस केस में आप बताओ वहाँ पर कैसे काम हो पाएगा। ये बहुत बड़े सवाल हैं। तो जितनी भी पॉलिसीज़ हैं वो कहीं ना कहीं शॉर्ट रन में तो ये इंश्योर करने में सक्सेसफुल रही हैं, चाहे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना हो या मॉरेटोरियम हो, कोई भी हो, या फिर जो हेल्थ फैसिलिटी आपने अवेल कराई है, वो शॉर्ट टर्म में तो आपको कहीं ना कहीं ये बताती है कि डिजीज़ जो है उससे डेथ नहीं होगी, अनएम्प्लॉयमेंट है उससे आपकी भुखमरी नहीं आएगी, और अगर वर्किंग कैपिटल नहीं आ रही है, लोग इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, तो बैंक्रप्सी नहीं होगी। बट लॉन्ग टर्म में इसका सीन बिल्कुल डिफरेंट दिखता है, क्योंकि शॉर्ट टर्म में तो आपने केवल डोमेस्टिक इश्यूज़ को ध्यान में रखा है, और जब लॉन्ग टर्म की बात आती है तो इंटरनेशनल इश्यूज़ भी कहीं ना कहीं इम्पैक्ट लाते हैं। कैसे? Post Covid, post Trump, post China, post GST और पोस्ट यूएस फेडरल रिजर्व, इनके क्या-क्या ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिनका इम्पैक्ट इंडियन इकोनॉमी पे देखा जा सकता है। जिसमें सबसे पहला यहाँ पे एक्सपोज कर रहे हैं राइटर कि जो डॉलर है वो करेंसी तो यूएस की है, पर वेरिएशन जो अगर यूएस फेडरल रिजर्व जो सेंट्रल बैंक है यूएसए का, वो अगर चेंजेस लेके आता है तो भाई प्रॉब्लम तो इंडिया भी फेस करता है, इंडिया जैसे बहुत सारे कंट्रीज करते हैं। तो आज के टाइम पे अगर बैलेंस शीट को यूएस फेडरल रिजर्व अगर शिफ्ट करता है और अपनी जो टारगेटेड जितनी भी उन्होंने पॉलिसी रेट्स फिक्स कर रखी है उसमें अगर वेरिएशन लेके आते हैं तो उसका इम्पैक्ट इंडिया पे आता है, क्योंकि अगर यूएसए में ही डॉलर को अगर बेनिफिट ज़्यादा होने लग गया तो इंडिया में क्यों इन्वेस्ट करेंगे इन्वेस्टर्स, वो यूएसए में ही कर लेंगे, क्योंकि इंडिया तो वैसे भी वल्नरेबल इकोनॉमी को इकोनॉमीज में कंसिडर होती है। साथ में यूएसए का जो फिस्कल डेफिसिट है वो three three trillion US dollar तक पहुंच गया है, तो एक तो ये इम्पैक्ट। दूसरी तरफ चाइना जो है वो टेरिटोरियल एरोगेंस में हो रहा है बावड़ा, ठीक है, तो ये अपने आप में एक प्रीमेच्योर चीज़ है, क्योंकि जो क्रेडिट टू जीडीपी जो है चाइना में अनसस्टेनेबल है, जो 300% तक पहुंच गई। हम क्रेडिट टू जीडीपी की बात करें 85% ही नहीं है अपना, तो यहाँ पे 50% वाली रेंज में भी अब आने में बहुत टाइम लगेगा। तो इस चीज़ से देखें तो चाइना की बड़ी कंपनीज जो हैं वो कहीं ना कहीं अपने डोमेस्टिक मार्केट, अपनी कैप्टिविटी में तो अच्छी परफॉर्म करेंगी, पर जैसे ही वो जंगल में उतरेगी, that means world international level पे जैसे उतरेंगी, तो उनको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि डोमेस्टिक कंजम्पशन केवल इतना सफिशिएंट नहीं है कि वो ग्लोबल ट्रेड सब्सटीट्यूट कर सके। ये अपने को भी समझने की ज़रूरत है, जिसमें अपन आत्मनिर्भर भारत में कहीं ना कहीं डोमेस्टिक कंजम्पशन के ऊपर ध्यान ना दें। ये कहीं ना कहीं एक हिंट है अपने लिए, डायरेक्ट इनडायरेक्ट। रही सही में चाइना का जो मिलिट्री आउटरीच है वो आसपास के रीजनल पावर्स को, जैसे इंडिया को, इंडिया के आसपास में रीजनल जो इश्यूज हैं, या फिर साउथ ईस्ट एशिया की बात कर लो या ईस्ट एशिया की बात कर लो, तो वहाँ पर उन रीजन में यूनिटी लेकर के आ रहा है। तो ये चाइना के लिए बहुत ज़्यादा रिग्रेटफुल हो सकता है, पर हाँ इंडिया इस चीज़ को एंजॉय कर रहा है, क्योंकि बिना कुछ करें चाइना अपनी एग्रेशन की वजह से अपनी रेपुटेशन को डाउन करता जा रहा है। इससे रिलेटेड आर्टिकल्स भी अपन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो ये जो, और इसके अलावा यूएसए हो गया, चाइना हो गया। अब देखते हैं म्यूटेड ग्लोबल ग्रोथ। अब ग्लोबल ग्रोथ जो है बिल्कुल म्यूट हो चुकी है। जो पर्सपेक्टिव्स, जो आइडियाज़ लगाए गए थे कि ग्लोबल ग्रोथ इतनी रहेगी, इतनी कम, इतनी ज़्यादा, वो सारी की सारी रुक चुकी है। क्यों? क्योंकि ऑयल प्राइसेस अब क्या हो रहे हैं, इसका मतलब मतलब ग्लोबल ग्रोथ रुक रही है तो ऑयल प्राइस ज़्यादा नहीं जाएगी तो वो कम रहेगी। तो इंडिया के लिए कहीं ना कहीं macro economic point of view से एक गिफ्ट है, जो कि इंडिया में एक बर्थ डिफेक्ट कंसिडर किया जाता है कि जहां पर 1.3 बिलियन पॉपुलेशन रहती है और वहां पर एनर्जी रिसोर्सेज खुद के नहीं है, क्योंकि 85% एनर्जी रिक्वायरमेंट इंडिया इंपोर्ट से फुलफिल करता है। तो इंडिया के लिए तो ऑयल प्राइसेस डाउन होना अपने आप में गिफ्ट है। इसी तरीके से जो ग्लोबल डिजिटाइजेशन सुपर साइकिल चल रहा है, जिसमें सॉफ्टवेयर्स के डिमांड बहुत ज़्यादा है, सॉफ्टवेयर टैलेंट की बहुत ज़्यादा डिमांड है, जो आने वाले दशक, कुछ दशकों में जो रिच कंट्रीज़ हैं वहाँ पर पॉपुलेशन एजिंग प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है, क्योंकि वहाँ पर बूढ़े ज़्यादा होते जा रहे हैं। तो वहाँ पर हेल्थ सिस्टम में डिजिटाइजेशन को वो ज़्यादा से ज़्यादा इन्वॉल्व करेंगे। तो इस वजह से वहाँ पर पब्लिक डेट भी लगातार बढ़ रहा है, एजिंग पॉपुलेशन है ना, और साथ में हेल्थ सिस्टम में भी वो इन्वेस्ट करेंगे तो और ज़्यादा उनको स्ट्रगल करनी पड़ेगी अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ को इंश्योर करने के लिए। ठीक है, पर दूसरी तरफ अगर देखें तो जो कैपिटल फिक्स्ड इनकम की बात की जाए, जैसे कि आपने कहीं इन्वेस्ट किया कोई रिच कंट्री में, आज इंडिया में इस टाइम में बुरी परिस्थिति में भी इन्वेस्टमेंट क्यों आ रहा है पता आपको? उसकी वजह यह है कि जो फॉरेन कंट्रीज़ है वहाँ पर उनको बॉन्ड से या फिर जो इन्वेस्ट कर रहे हैं उनसे कुछ नहीं मिल रहा, इवन नेगेटिव से जीरो इंटरेस्ट रेट मिल रही है, इसलिए इंडिया में इन्वेस्टमेंट आ रहा है। ठीक है, बताया जा रहा है ना कि 500 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा हमारे यहाँ पर फॉरेक्स रिजर्व हो चुका है आरबीआई के पास में। तो उसकी वजह क्या है? कहीं ना कहीं यही है कि वहाँ जो बॉन्ड्स हैं वो यील्डिंग ज़्यादा हो रही है, that means उनका आउटकम जो है वो रिड्यूस होता जा रहा है। इस तरीके से जो इन्वेस्टर्स हैं उनको कहीं ना कहीं एक प्रेशर में आकर के ओवर प्राइस ग्रोथ, मतलब जहां पर उनको ग्रोथ मिलनी चाहिए उस तरफ वो शिफ्ट कर रहे हैं। कहने का मतलब माइनस की बजाय अगर ज़ीरो में भी उनका पैसा बचा रहे तो उधर इंटरेस्ट ले रहे हैं वो। इसी वजह से इंडिया जैसी जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पर इन्वेस्टमेंट ज़्यादा देखा जा रहा है। ये एक अपने आप में फैक्ट निकल के आ रहा है। ठीक है, और इसका बेनिफिट क्या बता रहे हैं यहाँ पे राइटर, आपको हंसी आएगी ये बात सुन के कि हमारे जो पिछले कुछ गड़बड़ियाँ की हुई हैं, पास्ट सिंस हैं, वो कहीं ना कहीं इंडिया को इकलौता ऐसा बड़ा कंट्री बना के रखते हैं जो अभी भी ग्रोथ के लिए कहीं ना कहीं डायरेक्शनल है, मतलब आने वाले टाइम पे ग्रोथ रजिस्टर करेगा। तो बड़े कंट्रीज जो हैं वो कहीं ना कहीं रुक चुके हैं या फिर वो डिक्लाइन की तरफ जा रहे हैं, उनके पास में कोई प्रॉब्लम, कहने का मतलब एक होता है ना कि सैचुरेशन आ चुका है उन इकोनॉमीज में, और इंडिया अभी प्रोग्रेसिव है। चाइना की अपन ने बात ऑलरेडी कर ही ली, चाइना तो वैसे ही डिक्लाइन कर डिक्लाइन भी नहीं कर रहा है, तो बहुत सारे इश्यूज का सामना करना पड़ रहा है।
इसी तरीके से ये सारा सिस्टम जो हो गया, ये तो हो गया लक का, क्योंकि अभी तक अपन ने जितने भी सेगमेंट बात की वो बाहरी फैक्टर्स हैं, और बाहरी फैक्टर्स क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे उसको अपन लक फैक्टर बोल सकते हैं। जैसे आपकी प्रिपरेशन में आप खुद कितना तैयार करते हो that matters. बाहर से आपके घर वाले कितनी कैसे सर्कमस्टांसेस दे रहे हैं, बारिश आ गई, बुखार, मतलब किसी ने आपका, आप चला रहे हो बाइक का एग्ज़ाम देने जा रहे हो, आपकी बाइक कहीं टच हो गई, होना ऐसा, पर ऐसा हो जाए तो वो लक फैक्टर हो जाता है। पर आप तो आराम से चला सकते हो, वो बात अब आती है। तो कहने का मतलब ये है कि जो एक एम्बिशन जो पॉलिटिक्स में दिखाई गई है, रिसेंट जो करेज दिखाया गया है पॉलिटिक्स में, जैसे कि आर्टिकल 370 को इनएफेक्टिव बनाना, ब्लैक मनी के अगेंस्ट में कैंपेन शुरू करना, स्वच्छ भारत एक अपने आप में कहते हैं ना कि एक आइकॉनिक स्कीम लेकर के आना, उज्ज्वला जैसी स्कीम इंप्लीमेंट करना, तो इस चीज़ को हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से रेप्लिकेट करना चाहिए इकोनॉमिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखें तो, क्योंकि हमारे यहाँ पर प्रॉब्लम केवल जॉब्स की नहीं है भाई, प्रोडक्टिविटी की प्रॉब्लम है यहाँ पे। चाहे स्किल वाइज देखो, चाहे एम्प्लॉयमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा, स्किल अपने पास जो यूथ है उनके पास में बहुत कम है, साथ में उनको हार्नेस करने के लिए जो एक ब्रॉड बेस चाहिए कंपनीज़ का या फिर जो एम्प्लॉयर्स का, वो भी कम है। तो वो चीज़ें हमें हार्नेस करने की ज़रूरत है। तो हमें ज़रूरत किसकी है? कंप्लायंस रिफॉर्म लेके आने की, जिससे कि कंपनीज़ को ज़्यादा हार्डशिप का सामना ना करना पड़े। लेबर लॉ रिफॉर्म्स लेके आना चाहिए, जिससे कि चाइना से जो कंपनीज उठ कर के अब दूसरे देशों में जा कर के अपना खुद का कंपनी शिफ्ट कर रही हैं, चाइना से बेस शिफ्ट कर रही हैं, तो उसके लिए हम अट्रैक्टिव बन सके। बैंकिंग रिफॉर्म्स लेके आना चाहिए, जहां पर हम क्रेडिट टू जीडीपी रेशियो को 50 से 100% तक लेके आ सके, क्योंकि इकोनॉमीज are क्या है, रिवर, लेक्स नहीं है, इसलिए हमें एक साइकिल बनाना पड़ेगा। तो हमें क्रेडिट टू जीडीपी रेशियो को इंक्रीज करना पड़ेगा, एजुकेशन रिफॉर्म लाना पड़ेगा, जिससे कि जो नेशनल सॉरी जिससे कि जो यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल्स हैं वो पूर्ण स्वराज, मतलब उनको मैक्सिमम ऑटोनॉमी प्रोवाइड की जा सके। और इसकी तरफ कहीं ना कहीं एक कदम भी उठाया गया है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंडर में, जो आने वाले पंद्रह से पंद्रह सालों में कुछ रिजल्ट देगी, तो उसको थोड़ा और एक्सेलरेट करके पाँच साल में ही हमें अचीव करने की ज़रूरत है। इसी तरीके से हमें ease of doing business reforms पे भी ध्यान देना पड़ेगा, जहां पर आज मिनिस्ट्रीज़ की वजह से बहुत सारे कंस्ट्रेंट आते रहते हैं, जहां 52 मिनिस्ट्रीज़ हैं उनको रिड्यूस करके आप 15 में लेके आओ, जिससे कि ease of doing business reforms आ सकें। इसी तरीके से सिविल सर्विस रिफॉर्म भी अपने को लेके आने पड़ेंगे। मैंने जैसे बता दिया आपको भी कि कैबिनेट ने अप्रूवल दे भी दिया है रिफॉर्म्स के लिए।
एक तरीके से रिकंसिडर करेंगे जो भी सिविल सर्वेंट्स हैं उनको, ठीक है। तो इस पे भी ध्यान देने की ज़रूरत है, जिससे कि जो दिल्ली में सेक्रेटरी लेवल के जो लोग बैठे हैं उनके नंबर्स को भी 250 से 50 पर लाया जा सके, जिससे कि जो एक हर्डल जो बनता है रेड टेपिज्म का वो ख़त्म किया जा सके, कम किया जा सके। तो इस तरीके से कोविड नाइन्टीन ने एक विंडो क्रिएट किया है जिससे कि अपन चेंजेस ला सकते हैं। जापान से अपन बहुत सी चीज़ें सीख सकते हैं जिसमें रिस्क अवर्स ब्यूरोक्रेसी को किस तरीके से ओवर रूल किया जा सकता है, जिसमें प्राइम मिनिस्टर शिंजो अबे ने एक ग्रेट स्ट्रेटजी शो की जिसमें फिस्कल, मॉनेटरी और स्ट्रक्चरल एक्शन का एक थ्री एरो बेसिस पे काम किया। तीन तीर, तीन एरो। फिस्कल फिस्कल पॉलिसी जो है वो एकदम बढ़िया क्वालिटी की फॉर्मुलेट हो, मॉनेटरी पॉलिसी अच्छी हो और साथ में स्ट्रक्चरल एक्शंस लिए जाएं जिससे कि ये जो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स हैं इनको अवॉइड किया जा सके। तो कोविड नाइन्टीन की वजह से कोविड का ये जो इकोनॉमिक पेन है ये पासिंग शावर है, ये क्लाइमेट चेंज की तरह परमानेंट नहीं है, ठीक है। तो हमें ज़रूरत क्या है कि ये जो मौसम बना हुआ है अभी जिसमें जीडीपी कॉन्ट्रैक्शन 25% हो रहा है, वो तो पास हो जाएगा, वो तो निकल जाएगा, वो कोई बड़ी चीज़ नहीं है, क्योंकि ये फर्स्ट क्वार्टर में 25% कॉन्ट्रैक्शन देखा गया। सेकंड क्वार्टर में आप देखोगे कि थोड़ा बहुत 25% से ऊपर नीचे प्लस माइनस फ्रैक्शन में थोड़ा सा आप देखोगे, क्योंकि लेबर मार्केट को जो एब्जॉर्ब करने वाली, मतलब जो शॉक एब्जॉर्बर हैं लेबर मार्केट के, जैसे कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हो गया, एग्रीकल्चर है, वो कहीं ना कहीं पुअर कंडीशन में है, तो वो कहीं ना कहीं फ्रैक्शनली ही, मार्जिनली ही 25% का कॉन्ट्रैक्शन रिड्यूस हो पाएगा। पर इसका मतलब ये नहीं है कि भूखमरी फैलेगी या भूखे मरेंगे, क्योंकि अभी स्टॉक में है खाना और साथ में इसके लिए काम भी हो रहा है। तीसरे क्वार्टर में आप देखोगे तो फैक्ट्रीज अपने काम में वापस लग जाएंगी, प्रोडक्शन फ्रीज फिर से शुरू हो जाएगा, माइग्रेंट्स फिर से अपने होस्ट स्टेट्स में आ चुके हैं, वो फिर से अपने काम को शुरू कर रहे हैं और ऑफिसेज हैं वो ओपन हो रहे हैं, इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो एंटरप्रेन्योर भी अपना जो स्किल है, अपना अपना जो स्टार्टअप्स हैं उनको रीस्टार्ट कर रहे हैं या फिर नए स्टार्टअप्स आ रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि इकोनॉमी तो धीरे धीरे रिवाइव कर जाएगी जिस तरीके से अपन सोच रहे हैं, पर बात जो है वो है कि आज जो गवर्नमेंट 10 लाख करोड़ रुपए उधार लेने की बात कर रही है, डेट ले रही है, बोरो कर रही है, वो कहीं ना कहीं आने वाली जनरेशन्स के खजाने से या उनके लिए जो वाकई में स्टॉक होना चाहिए उनके ख़जाने से चोरी हो रही है, स्टीलिंग हो रही है। तो अभी ज़रूरत क्या है हमें एक क्लाइमेट चेंज की, जिससे कि जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, फर्म्स हैं, सिटीजन्स हैं, उनको हम इकोनॉमिक पूर्ण स्वराज दे सकें। ऐसे रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है जब गवर्नमेंट को 10 लाख करोड़ तक का लोन लेने या उधार लेने की ज़रूरत ना पड़े। हमें ज़रूरत है कि हम हमारे पर कैपिटा इनकम को 2500 डॉलर से 10,000 डॉलर तक ले जाएं आने वाले 5 सालों में, और अभी नहीं तो फिर कब करने की ज़रूरत है ये अभी, ठीक है।
नेक्स्ट आर्टिकल है the digital over promise. Over promise क्यों बोल रहे हैं, उसका अपने यहाँ पे आर्ग्यूमेंट्स मिलेंगे। ये आर्टिकल लिखा गया है सैम पिट्रोडा के द्वारा। एजुकेशन एम्पावर करने के लिए होती है, रीडिफाइन करने के लिए होती है। आज इंडिया में हंड्रेड्स ऑफ मिलियन यूथ हैं जो एजुकेशन के लिए एस्पायर करते हैं, क्योंकि एजुकेशन उनको डिसिप्लिन देगी, उनका डेवलपमेंट होगा, क्यूरियोसिटी डेवलप होगी, क्रिएटिविटी आएगी, और जो साइकिल ऑफ इग्नोरेंस का है जो अल्टीमेटली पुअर्टी की तरफ लेके जाता है, उस साइकिल ऑफ इग्नोरेंस के पाथ को भी ब्रेक करती है एजुकेशन, और अल्टीमेटली एम्प्लॉयमेंट के साथ में प्रॉस्पेरिटी भी इंश्योर हो पाती है यूथ की। तो इस तरीके से एजुकेशन कितना इंपॉर्टेंट पार्ट है ये चीज़ क्लियर हो रही है। ये लाइन आप यूज़ कर सकते हो ऐसे में एज it is. Writer जो हैं खुद एक ट्राइबल विलेज ऑफ उड़ीसा से बिलोंग करते हैं, जिन्होंने मास्टर्स फिजिक्स में की थी 1964 में, जहां जब फीस लगी थी केवल दस डॉलर। तो इतना सस्ते में कहाँ एजुकेशन मिल सकती है ये बता रहे हैं राइटर। तो एजुकेशन का जो स्केल है प्लस माइनस सारा बताएंगे। फिर इन्होंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की यूएसए से और अपने आप को एक इंजीनियर कंसिडर करवाया। फिर इन्होंने अपनी फैमिली को अपलिफ्ट किया और अल्टीमेटली लाइफ लॉन्ग प्रॉस्पेरिटी दे पाए। तो यहाँ पर ये एग्जाम्पल है कि किस तरीके से एजुकेशन एम्पावर करती है और लाइफ को रीडिफाइन करने में हेल्प करती है। और ये ही ड्रीम बहुत से जवान जो यूथ हैं इंडिया के स्टूडेंट्स उनके लिए है कि हम भी हमारी फैमिली की जो हार्डशिप्स हैं उनको ख़त्म कर सकें। गवर्नमेंट ने न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 अभी पब्लिश की है, अभी लॉन्च की है, तो ये अपने आप में बहुत अच्छा काम है एजुकेशन के लिए। ये अपने आप में एजुकेशन को नेशनल एजेंडा बनाती है। आज अगर देखें तो पेरेंट्स की एक एस्पिरेशन होती है कि वो अपने बच्चों को अच्छी से अच्छी एजुकेशन दें, जबकि हमारे यहाँ पर जो सप्लाई साइड है एजुकेशन सिस्टम की तरफ से जितनी सप्लाई आनी चाहिए उससे ज़्यादा डिमांड हो रही है। That means awareness आ रही है लोगों में। इसके लिए नेशनल नॉलेज कमीशन NKC, उन्होंने 2004 से 2009 के बीच में बहुत सारे आइडियाज़ दिए थे एजुकेशनल ट्रांसफॉर्मेशन को लेकर के कि किस तरीके से ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हम एजुकेशन को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, गवर्नमेंट को किस तरीके से सोचना चाहिए, किन चीज़ों पे एम्फेसिस देना चाहिए और कौन-कौन से सेक्शंस को एक्सपेंड करना चाहिए और एक्सेलेंस और इक्विटी कैसे इंश्योर की जा सके, उस पे ध्यान देने के लिए एनकेसी ने, मतलब नेशनल नॉलेज कमीशन ने कुछ आइडियाज़ रिकमेंडेशन दिए थे। और वो आइडियाज़ और वो रिकमेंडेशन जो थी उन्होंने यूपीए गवर्नमेंट के टाइम पे बहुत सारे फ्रंट्स पे इम्प्लीमेंट भी किए हैं, जैसे कि यूनिवर्सिटीज़ बहुत सारी खोली गई, आईआईटीज़, आईआईएम्स का बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन हुआ, एजुकेशन के लिए right to education bill, right to education act जो आया इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान में, वो आ गया। तो कहने का मतलब ये है कि हमने जो आइडियाज़ दिए थे उन पे इम्प्लीमेंटेशन और एक्टिविटीज़ हुई। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 है ये अपने आप में एक पॉजिटिव स्टेप है इसी डायरेक्शन में। बट चैलेंज आते हैं, वो आते हैं कि प्रॉमिस तो आपने कर दी, उसको डिलीवर कैसे करोगे, वो एक सोचने वाली बात है। जैसे कि टारगेट किया है कि जीडीपी का 6% अब एक्सपेंशन मतलब एक्सपेंडिचर किया जाएगा एजुकेशन पे, ये एक welcome step है। पर 2014-15 में जो 4.14% जो एक्सपेंशन एक्सपेंडिचर हुआ करता था एजुकेशन पे, वो आज घट कर के 2020-21 में केवल 3.2% हो चुका है। तो अगर गुड टाइम्स में ही आप जीडीपी का पार्ट एजुकेशन पे स्पेंड करने में रिड्यूस कर रहे थे, तो अब बैड टाइम आ चुका है, कोविड नाइन्टीन क्राइसिस चल रहे हैं, तो इस टाइम पे आप कैसे कर पाओगे इन प्रोमिसेस को फुलफिल? कोविड नाइन्टीन क्राइसिस जो है वो अब ये स्कोप नहीं छोड़ता है कि आप बेस्ट के लिए होप कर सको। अब ये हेल्प करने वाली बात नहीं है। अब हमें ready for the worst and hope for the best, worst के लिए तैयार भी होना होगा, प्लान भी करना पड़ेगा। क्योंकि अगर हम ये सोचें कि बेस्ट के लिए केवल आशा करके बैठ जाएं कि अच्छा ही होगा, जो होगा अच्छा होगा, तो आप देख सकते हो माइग्रेंट लेबर क्राइसिस जो आया था उसमें यही सोचा गया था कि ये आराम से मान जाएंगे और ये क्राइसिस आराम से हैंडल हो जाएंगे, पर एक्यूट इनएबिलिटी को एक्सपोज किया माइग्रेंट लेबर क्राइसिस ने कि किस तरीके से जो प्रॉमिस किए गए थे उसको अपन ने टैकल नहीं किया, इम्प्लीमेंटेशन में फेलियर्स दिखाया गया। अगर अपन देखें तो अभी एजुकेशन सिस्टम वो है वो भी क्राइसिस का ही सामना करता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि स्कूल कॉलेजेस बंद हैं और पता नहीं 2021 में आने वाले टाइम में, क्योंकि केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं, तो कब खुलेंगे ये भी पक्का नहीं है, अनसर्टेनिटी कंटिन्यू है। तो हमें यहाँ पर स्टूडेंट्स की सेफ्टी और सिक्योरिटी को इंश्योर करना बहुत ज़रूरी है। किस तरीके से करेंगे सवाल है। दूसरा, किस तरीके से बच्चों को डिसिप्लिन करेंगे कि भाई आप इस तरीके से पढ़ाई करो घरों पे बैठ करके। ओल्डर टीचर अगर आते हैं स्कूल्स में तो उनको कैसे प्रोटेक्ट करेंगे, किस तरीके से हम टेस्टिंग कंडक्ट करवाएंगे स्कूल्स और कॉलेज लेवल पे, क्लासरूम्स को किस तरीके से रीडिज़ाइन करेंगे, ये भी बहुत बड़े सवाल हैं। सप्लाईज कैसे इंश्योर करोगे स्कूल में जो एजुकेशन है वो अच्छे से प्रोवाइड हो सके, टीचर्स को कैसे पे करोगे जब स्टूडेंट्स के माता पिता के पास में सैलरी नहीं आ रही है, पेरेंट्स कैसे अफोर्ड करेंगे जब उनके पास में पैसा ही नहीं है। तो ये बहुत सारे सवाल हैं जिनके सवालों के जवाब अभी भी मिलना बहुत मुश्किल है। और इन सब के लिए अपना आंसर जो है एजुकेशन क्राइसिस का, जो पेंडेमिक के टाइम पे और ज़बरदस्त तरीके से निकल के आया है, तो आंसर निकल के आ रहा है, बोला ऑनलाइन एजुकेशन प्रमोट करो। तो इसके लिए तो बहुत सारे सीरियस इश्यूज हैं। एक्सेसिबिलिटी इंश्योर करना, भाई डिवाइसेस नहीं है, कंटेंट कैसे डेवलप करेंगे, क्यूरियोसिटी कैसे डेवलप करोगे? घर पे अगर बच्चा पढ़ता है, स्कूल में तो चलो साथ वालों को देखता है, टीचर का प्रेशर होता है, उसकी वजह से बच्चे कहीं ना कहीं पढ़ने की कोशिश करते हैं, बट घरों पे कैसे, टीचर्स किस तरीके से पढ़ाएंगे, ट्रेनिंग नहीं है उनके पास में, टेस्टिंग फैसिलिटी प्रॉपर नहीं है, साथ में एग्जाम्स कैसे कंडक्ट कराओगे, वो तो आज भी क्राइसिस देखने को मिल रहा है। ग्रेड फैसिलिटी कैसे कैसे कंडक्ट करोगे, फंडिंग कहाँ से आएगी इतना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए, फैसिलिटीज़ कहाँ से डेवलप करोगे, सैलरीज कहाँ से प्रोवाइड करोगे, पेरेंट्स जिनके पास सैलरी नहीं है वो पैसे कैसे फ़ी के फॉर्म में पे करेंगे। तो ये सारे क्वेश्चंस भी तो कहीं ना कहीं बढ़ते जा रहे हैं, ये भी तो सीरियस इश्यूज हैं। केवल 25% इंडियन हाउस होल्ड ऐसे हैं जिनके पास में इंटरनेट फैसिलिटी है, और रूरल हाउस होल्ड में जब पहुंच जाते हो तो भैया तो 15% ही आ जाता है। तो 85% स्टूडेंट्स तो एक्सक्लूड हो गए ना पढ़ाई से। तो वर्स्ट अफेक्ट आप देखोगे तो इसका marginalise section, rural poor population जो है उनके पास में तो एक्सेसिबिलिटी ही नहीं है। आप एक तरफ डिजिटल एजुकेशन की बात कर रहे हो तो वहाँ पर केवल वीडियो लेक्चर्स ही केवल डिजिटल एजुकेशन नहीं होती है, इसके अलावा आपको टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म भी क्रिएट करने होते हैं, टूल्स भी अवेल कराने होते हैं, इंटरैक्टिविटी भी बढ़ानी होती है, बच्चों में क्यूरियोसिटी भी बढ़ानी होती है, क्योंकि टीचर का प्रेशर नहीं है अब, अब बच्चा चाहेगा तो पढ़ेगा, ठीक है। कंटेंट बनाना होता है और, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, उनको हमें ध्यान में रखने की ज़रूरत है, ठीक है। अभी जो इन सारे सेगमेंट को कंसिडर करें तो हम कंप्लीटली अंडर प्रिपेयर्ड हैं, तैयार ही नहीं हैं। गवर्नमेंट स्कूल्स की देखो तो रिसोर्सेज ही नहीं है, और प्राइवेट स्कूल्स भी ज़्यादा कोई डिफरेंस आपको दिखाई नहीं देता। प्राइवेट स्कूल्स तो केवल और केवल फुल फीस है वो ही माँ बाप से मांग रहे हैं, भाई अपने बच्चों के लिए फुल फी फुल फीस भेज दो जिससे कि हम हमारे स्टाफ को पेमेंट कर सकें और साथ में जो भी फैसिलिटीज़ हैं उनको मेंटेन कर सकें। बाकी चीज़ों के लिए, पढ़ाई के लिए इतना सीरियसनेस नहीं दिखाई दे रही है। तो जो फाइनेंशियल मॉडल है हमारी एजुकेशन का, ये फेल होता हुआ दिखाई दे रहा है कि कारण कि केवल पैसों पे ध्यान दिया जा रहा है, फीस हड़पी जा रही है, एजुकेशन अवेल नहीं हो पा रही है जो क्वालिटी एजुकेशन मिलनी चाहिए। ये जो सिचुएशन है ये और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाती है जब हम डिजिटल एजुकेशन के लिए प्रॉपर पॉलिसीज़ नहीं देखते हैं। साथ में इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी और मल्टीपल लैंग्वेजेस में वो एजुकेशन फैसिलिटी आप अवेल करो, ये भी बहुत चैलेंजेस को कॉम्प्लेक्स बना देते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे चैलेंजेस हैं कि जो माता पिता हैं वो फ़ी कैसे पे करेंगे कॉलेज की, स्कूल्स की। इसी तरीके से आप कैसे इंश्योर करोगे कि अनइंटरप्टेड ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी मिल सके। अगर अनइंटरप्टेड ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी मिल गई तो डेटा के लिए पेमेंट कौन करेगा? एडिक्वेट स्पेस तो चाहिए कि घर में शांति भी है या नहीं, जगह भी है कि नहीं बच्चे के पढ़ने के लिए। अगर लाइट चली गई तो डिजिटल डिसिप्लिन कहाँ से आएगा कि बच्चे वाकई में इंटरनेट को एक्सेस करेंगे तो वो पढ़ेंगे ही, कुछ और नहीं करेंगे। ये भी बहुत सारे सवाल आते हैं, इनको भी हमें ध्यान देने की ज़रूरत है, ये भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। साथ में वर्किंग पेरेंट्स के लिए तो ये प्रॉब्लम और ज़्यादा मुश्किल हो जाती है, और अगर पेरेंट्स अगर स्लम्स में रह रहे हैं या रूरल एरिया में रह रहे हैं तो उनके लिए तो कहना ही क्या। तो एंड ऑफ the day यही निकल के आता है कि एजुकेशन अपने आप में एक मोटिवेशन होता है। अब मुझे एक चीज़ बताओ, बच्चों के अंदर मोटिवेशन आएगा कहाँ से? सभी तो मोटिवेटेड होते नहीं हैं। चलो मोटिवेटेड है तो इंटरनेट पे ग्लोबल एक्सपर्ट्स के द्वारा बनाए गए कंटेंट अवेलेबल है। जैसे कि आप आज मोटिवेटेड हो तभी तो आप इस वीडियो को देख रहे हो पूरा। अगर मोटिवेटेड नहीं हो तो आपके ऊपर प्रेशर कैसे बनाया जाए कि आप पढ़ो। मम्मी पापा ने आपको बोल दिया कि चलो ठीक है पढ़ लो, फिर थोड़ी देर में आपने स्किप किया, कुछ और ही यूट्यूब पे स्किप करके आप कुछ और वीडियोस देखने लग गए। तो मोटिवेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो चैलेंज है यहाँ पर कि बच्चों में क्यूरियोसिटी लेके आना, उनको मेंटर करना, उनको बताना कि सही क्या है गलत क्या है। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ पर टीचर्स को ट्रेंड किया जाता है टीचिंग के लिए, ना कि मेंटरिंग के लिए। और डिजिटल एजुकेशन की अगर बात की जाए तो हमें क्लासरूम्स को बिल्कुल अपसाइड डाउन, बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक चेंजेस की ज़रूरत है, जिसमें टीचर्स को सुनने के साथ साथ में टीचर्स के जो लेक्चर्स हैं वो घर पे पढ़ें, ऐसी एजुकेशन दे। क्योंकि अभी तक स्कूल में क्या होता है, क्लास में जाके बैठते हैं बच्चे और टीचर जो बोलता है वो सुन लेते हैं, तो टीचर की सुनी जाती है। बट अब घरों पे बैठ के वो पढ़ेंगे तो वो कैसे अपन फाइंड आउट कर पाएंगे, that is the problem. इसी तरीके से अगर होमवर्क वो घर पे बैठ करके करते हैं तो उनके आसपास में स्कूल क्लासरूम का कहीं ना कहीं प्रेशर बना रहता है, वो घरों पे कैसे एक्सपीरियंस करेंगे। तो इसके लिए हमें नए माइंडसेट और नए फ्रेमवर्क्स की ज़रूरत है जिससे कि ये पॉलिसीज़ और ये टारगेट हम अचीव कर सकें। पास्ट में दो इनिशिएटिव ऐसे लिए हुए हैं डिजिटल एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए। एक है नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क, जिसको एन ओ एफ एन, जिसको अभी भारत नेटवर्क बोल दिया गया है। दूसरा जिस दूसरा है नेशनल नॉलेज नेटवर्क। जो भारत नेटवर्क है उसका टारगेट क्या है, ढाई लाख पंचायतों को ब्रॉडबैंड कनेक्शन से कनेक्ट करना, जिसमें चालीस हज़ार करोड़ तक का कॉस्टिंग है। एन ओ एफ एन की बात की जाए तो अभी तक भी वो कम्प्लीटली ऑपरेशन में नहीं आ पाया है, जबकि आठ साल हो चुके हैं इसको लॉन्च किए हैं, जिससे अभी तक गाँवों में रूरल रीजन में टेलीकॉम ऑपरेटर्स रीच तो कर चुके हैं, पहुंच चुके हैं, कनेक्शन हो चुका है, पर वो वहां पर अपनी एक्टिविटीज़ को परफॉर्म नहीं करना चाहते क्योंकि lack of profitability. Telecom sector, private sector, पैसा नहीं मिलेगा उनको तो वो क्यों प्रॉफिटेबिलिटी नहीं आ रही है। दूसरा, इसके लिए चलो ठीक है कि आपने यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड भी स्टैब्लिश किया था एन ओ एफ एन के लिए, तो उसके बेसिस पे आप इंप्लीमेंट करते हो और इनको एग्जीक्यूट करते हो। तो ये जो फैक्ट्स मैं बता रहा हूँ ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है अपने को, प्रीलिम्स के लिए बहुत ज़रूरी है ये।
साथ में NOFN के लिए देखें तो प्लान किया गया था इसको as a part of national information infrastructure, जिससे कि free flow of information to all can be ensured. ठीक है, सभी को free flow of information ensure किया जा सके, इनेबल कर दें सबको कि हाँ सबके पास में एक क्लिक पे सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो। जो सिटी के बच्चे के पास में है वो गांव के बच्चे में हो, जो अमीर के बच्चे के पास में है वो गरीब के बच्चे के पास में भी हो। उस चीज़ के लिए नेशनल इंफ्रा इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर के अंडर में NOFN project एक तरीके से एनविसाज किया गया था। एजुकेशन और हेल्थ इनको फर्स्ट प्रायोरिटी के बेसिस पे रखा गया था कि जो भी ब्रॉडबैंड बेसिस जो कम्युनिकेशन फैसिलिटी अवेल कराई जाएगी तो ये कॉमन इंफ्रास्ट्रक्चर को हम यूटिलाइज करेंगे एजुकेशन और हेल्थ को एम्पावर करने के लिए, जिससे कि दूर दराज के गाँवों में और जो भी पंचायतें हैं वहाँ पर एक कंपिट एक जो इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है वो हेल्थ और एजुकेशन के लिए डायरेक्ट किया जा सके, उसके लिए स्ट्रेटजी बनाई जा सके। इसी तरीके से नेशनल नेशनल नॉलेज नेटवर्क जो है उसको स्टैब्लिश किया गया था कि high bandwidth low latency network establish किया जाए, जिससे कि जो नॉलेज क्रिएटिंग ऑर्गेनाइजेशंस हैं जैसे कि आईआईटीज हो गई, आईआईएम्स हो गई, यूनिवर्सिटी हो गई, रिसर्च लैब हो गई या अदर ई गवर्नेंस इंस्टीट्यूशंस हैं उनको, और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जितने भी और प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पर नॉलेज क्रिएटिंग मतलब जो अपने आप में इंटेलेक्चुअली एडवांस्ड ऑर्गेनाइजेशन है उनको इंटरेक्ट करने के लिए। यहाँ पर एम ये था नेशनल नॉलेज नेटवर्क का कि एनकरेज किया जाए एक कोलैबोरेटिव डेवलपमेंट की तरफ, जिससे कि एक all field repository of knowledge can be build. कहने का मतलब एक सभी फील्ड से संबंधित नॉलेज को इकट्ठा करो और इस तरीके की एक रिपोजिटरी बनाओ जिसको हर कोई एक्सेस कर सके। ये टारगेट था NKN का। ये नेटवर्क आज एग्जिस्ट भी करता है, फुली फंक्शनल भी है, पर कुछ इंस्टीट्यूशंस ही हैं जो इसका पूरा एडवांटेज ले पा रहे हैं, बाकी क्यों नहीं ले पा रहे? अंडरस्टैंडिंग, समझ नहीं है, लोकल फैसिलिटी है नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, फंडिंग की कमी है, टेक्निकल एक्सपर्टाइज नहीं है जो लोग वहाँ पे काम करते हैं। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो नई पॉलिसी है उसको इसके बारे में एड्रेस करना चाहिए था, पर इस नेटवर्क की, नेशनल नॉलेज नेटवर्क की इफेक्टिवनेस के लिए कोई मेंशन नहीं किया हुआ है न्यू एजुकेशन पॉलिसी में, जबकि आप देख सकते हो नॉलेज क्रिएटिंग ऑर्गेनाइजेशंस का आपने एक ग्रुप बनाने की कोशिश की, इनको इंटरकनेक्ट करने की कोशिश की। गवर्नमेंट ने अपना ई ई गवर्नमेंट जो प्रोग्राम है उसकी बैकबोन ही जबकि NKN को बनाया हुआ है, तो इससे रिलेटेड एजुकेशन तो स्प्रेड होनी चाहिए बच्चों के पास में, लोगों के पास में, जितने भी की स्टेक होल्डर्स हैं उनके पास में इसके बारे में अवेयरनेस होनी चाहिए।
NOFN और NKN की बात करें तो उनके लिए ड्राइविंग फोर्स जो है वो IT based teaching system है अपने आप में। कहने का मतलब IT based teaching के लिए ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि अल्टीमेटली प्रॉब्लम क्या है, शॉर्टेज ऑफ टीचर, सप्लाई की प्रॉब्लम देखी थी अपन ने, तो शॉर्टेज ऑफ टीचर को, टीचर्स की शॉर्टेज को एड्रेस करने के लिए NKN और NOFN बनाया गया था। साथ में क्वालिटी टीचिंग अवेलेबल कराई जा सके, स्कूल की इंफ्रास्ट्रक्चर की जो कमी है, जो कहीं ना कहीं इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बहुत कम पैसा उनको मिलता है, तो उन सारी कमियों को हैंडल आउट करने के लिए, तो कहने का मतलब है एजुकेशन में NOFN और NKN already important role play करते हुए आए हैं, इनको इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए स्टैब्लिश किया गया था, तो इन पे ध्यान देने की ज़रूरत है। जो नेशनल नॉलेज कमीशन है उन्होंने अपने खुद के बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए हैं, खुद से एक्सपीरियंस किए हैं पंचायत स्कूल्स में, और रियलाइज़ किया है कि जो आज टीचर सेंट्रिक एजुकेशन सिस्टम है उसको हम IT based teaching system की तरफ लेके जाएं तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि सिंक्रोनाइजेशन नहीं है वहाँ पे, ओल्ड माइंड सेट है, लोग स्विच ही नहीं करना चाहते, टीचर स्विच ही नहीं करना चाहते, और कईयों के वेस्टेड इंटरेस्ट हैं कि अगर ज़्यादा सोसाइटी एजुकेट हो गई तो सवाल पूछेगी। ये वजह होती है जिसकी वजह से कहीं ना कहीं जो टीचर सेंट्रिक एजुकेशन है उसको IT based teaching system की तरफ ले जाने में मुश्किल आ रही है। तो ये ट्रांजिशन जो है, जहाँ पे हम चाहते हैं कि टीचर क्लास बेस्ड टीचिंग को डिजिटल एजुकेशन में लेके जाए, तो हमें मल्टी प्रोन्स्ड एफर्ट्स की ज़रूरत है टाइम के साथ साथ। तो ये बात ठीक है कि NKN जो है वो अपने आप में धीरे धीरे एक्सपेंड कर रहा है और एक्सपेंड करेगा, और ये अच्छा कदम है। इसी चीज़ को ध्यान में रखें तो हमें इन और जो कमियां हैं जैसे NOFN जो है उस पे भी हमें रेलुक करने की ज़रूरत है। जो हम डिजिटल इंडिया इनिशिएटिव की तरफ जब हमारा ध्यान जाता है तो हमें ये ध्यान देना पड़ेगा कि जो ई सर्विसेज हैं वो इकोनॉमी के जो बॉटम पिरामिड का जो बॉटम है, जहाँ पर गरीब लोग, जहाँ पर मार्जिनलाइज सेक्शन, जहाँ पर डाउन ट्रोडन सेक्शन है, उनको फोकस में लेके फिर काम किया जाए। तो ये टाइम है जब हम यूज़ करें NOFN और NKN को, जिससे कि हमारी स्कूल्स को हम कनेक्ट कर सकें और डिजिटल एजुकेशन सिस्टम को एम्पावर कर सकें, एनकरेज कर सकें। ठीक है, इसी तरीके से ये जो लॉन्ग टाइम से जो जो सब्सटेंशियल रिसोर्सेज हमें अक्वायर करने थे, जो कुछ अवेलेबल भी है तो उनको यूज़ करना चाहिए। तो यहाँ पर की क्वेश्चन ये आता है कि जो पेरेंट्स हैं वो पैसे क्यों पे करें जब उनको एजुकेशन नहीं मिल रही है प्रॉपर, उनके बच्चों को, उनके बच्चों की एजुकेशन से वो अगर सेटिस्फाई ही नहीं है तो उस केस में वो क्यों पे करेंगे फ़ीस को। तो ये चीज़ भी हमें इंश्योर करने की ज़रूरत है कि क्वालिटी एजुकेशन बच्चों को मिले।
तो इस सारे प्रोसेस में बच्चे जब घर पे रह रहे हैं, वो वेट कर रहे हैं रियल एजुकेशन की कि उनको अच्छी एजुकेशन मिले। आज ये जैसे जैसे टाइम बीत रहा है, जिसको अपन डेमोग्राफिक डिविडेंड बोल रहे हैं, वो एक नेशनल रिसोर्स है, वो धीरे धीरे ड्रेन कर रहा है, ख़त्म हो रहा है, और इसके लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशन हमें देखने पड़ेंगे क्राइसिस में कन्वर्ट होते हुए। कैसे? जब फ्यूचर वर्कफोर्स के टाइम, वर्कफोर्स के डिमांड होगी और वहाँ पर क्वालिटी जो एम्प्लॉयज़ हैं या क्वालिटी जो एस्पिरेंट्स हैं वो नहीं मिलेंगे। तो राइटर लास्ट में एक बात बोलते हैं, digital India is not prepared for digital education. हमें इस पे काम करने की ज़रूरत है। तो एजुकेशन पे कभी भी कुछ आए तो आप लिख सकते हो, बहुत अच्छा आर्टिकल था ये। नेक्स्ट आर्टिकल अपन देखते हैं, Discussion थोड़ा सा लेंदी हो रहा है। यूनिटी ऑफ पर्पस, ये पीडीटी आचार्य ने लिखा है। पार्लियामेंट्री कमिटीज़ के बारे में है। पार्लियामेंट्री कमिटीज़ जो है वो नॉन पार्टी बायस पे काम करती है। ये अपने आप में पार्लियामेंटेरियन का एक यूनिक एक्सपेरिमेंट होता है और ये जो कमिटीज़ की वर्किंग होती है यही पार्लियामेंट की फंक्शनिंग को कहीं ना कहीं एम्पावर करती है, स्ट्रेंथन करती है। क्योंकि इन कमिटीज़ का काम होता है जो भी गवर्नमेंट कोई भी कदम लेके आ रही है, कुछ भी नई पॉलिसी नई स्कीम लेके आ रही है, तो उनको स्क्रूटनाइज करना और गवर्नमेंट की एक्टिविटीज़ को चेक करना। वो क्या करती है कि जो पार्लियामेंट में जो हाउसेज होते हैं, लोअर हाउस और अपर हाउस, वहाँ पर बहुत ज़्यादा एक बहुत सारे इश्यूज आते हैं, तो उनको जो एक कहते हैं ना कि क्रूड लेवल पे जाके, बेसिक लेवल पे जा करके फिर चेक जो करना होता है वो कमिटीज़ ही करती हैं। तो फैक्ट्स को फाइंड करना किसी भी पर्टिकुलर मैटर पे और उनसे रिलेटेड रिकमेंडेशन देना, ये एक इंपॉर्टेंट काम होता है इन पार्लियामेंट्री कमिटीज़ का। जबकि हाँ ये बात ठीक है कि जो रिकमेंडेशन होती है केवल डायरेक्टरी होती है, मैंडेटरी नहीं होती, गवर्नमेंट पे कोई दबाव नहीं होता है, पर फिर भी गवर्नमेंट इन सारे रिकमेंडेशंस को कंसिडर करती है, इंपॉर्टेंस देती है और अपनी पॉलिसीज़ को जब इम्प्लीमेंट करती है तो प्रैक्टिकली पॉसिबल रिकमेंडेशंस को एक्सेप्ट भी करती हैं गवर्नमेंट्स। तो इस तरीके से एक वैलिड रीज़न है कि पार्लियामेंट्री कमेटी जो है वो नॉन पार्टीशन मैनर में काम करती हैं। उनकी सेटअप जो होता है वो हाउस में से ही किया जाता है, हाउस मेंबर्स ही होते हैं और उन ही इशू पे इनको सेटअप किया जाता है जो पब्लिक इंपॉर्टेंस से रिलेटेड हो। कहने का मतलब कि अभी जो पब्लिक इंपॉर्टेंस से रिलेटेड इश्यूज हैं उनके ऊपर पार्लियामेंट्री कमिटीज़ को स्टैब्लिश किया जाता है और इनके मेंबर्स जो होते हैं वो जो नॉर्मली हाउस में अपनी जो पॉलिटिकल एम्बिशंस होती है या फिर पॉलिटिकल नरेशन होता है उसको ध्यान में रखते हुए जो हाउस में कंडक्ट करते हैं उन चीज़ों को छोड़ करके यहाँ पर ओपन माइंडेडनेस, मतलब नैरो कंसिडरेशन को छोड़ देते हैं कि हाँ हम नहीं चाहते कि कांग्रेस का बिल पास नहीं हो, बीजेपी का बिल पास नहीं हो, उस चीज़ को छोड़ करके एज एन इंडिविजुअल वो यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। और साथ में ये कोशिश करते हैं कि किसी भी तरीके से सच तक पहुँचा जाए कि क्या सही है और क्या गलत है, और उस जो फैक्ट्स फाइंड कर लेते हैं उनको हाउस की नज़रों में लेके जाया जाए कि भाई ये हमने फाइंड आउट किया है। तो रूल्स और प्रैक्टिसेस की बात की जाए तो कहीं ना कहीं इन कमिटीज़ ने अपने आप को स्ट्रेंथन किया है और कन्वेंशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए जो अभी तक कंडक्ट किए जा रहे हैं इन कमिटीज़ के द्वारा, तो वो हाउस की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव ही करती दिखाई दे रही हैं। रूल्स को अगर देखें तो रूल्स कुछ ऐसे हैं जो अलाउ नहीं करते कि मीडिया वहाँ पे प्रेजेंट हो किसी भी कमेटी की मीटिंग में। तो इसी के साथ में किसी भी मिनिस्टर को इन कमिटीज़ का मेंबर भी बनना अलाउ नहीं करती ये कम, ये कमिटीज़ से रिलेटेड जो रूल्स हैं। तो ये जो प्रैक्टिस है ये कहीं ना कहीं अपने आप में ये भी बताती है कि कोई मिनिस्टर जो है विटनेस की तरह आ नहीं सकता, ये भी चीज़ आ गई। कहने का मतलब किस तरीके से यहाँ पे अनबायस्ड वे में कमिटीज़ काम करती है वो ये चीज़ बता रहे हैं यहाँ पे राइटर। केवल सीनियर जो मोस्ट ऑफिसर्स हैं जिन्होंने पॉलिसी बनाई है कंसर्न डिपार्टमेंट, जिनके जिस डिपार्टमेंट से एसोसिएटेड वो पब्लिक मैटर है जिसको अभी कोई पर्टिकुलर कमेटी स्क्रूटनाइज कर रही है, वो ही केवल कमेटी के सामने आता है और वो ही अपनी बात रखता है। इसी तरीके से प्रोसीडिंग्स जो होती हैं वो हमेशा कॉन्फिडेंशियल होती हैं और उनके लिए कोई परमिशन नहीं है कि पब्लिक डोमेन में उनको डिस्क्लोज किया जा सके। तो मेंबर्स के पास में ऐसा कोई पॉलिटिकल स्टैंड नहीं होता जहां पर उनको कहीं ना कहीं ये दिखाना पड़े दुनियादारी को, या फिर मतलब जो लोग हैं, जो वोटर वोटर बैंक है, उनको ये दिखाने की ज़रूरत नहीं है कि हमने क्या कहा क्या नहीं कहा। तो कहने का मतलब यहाँ पर फुल्ली अनबायस्ड वे में कमेटी काम करती है, जो कि हाउस के लिए एक हेल्पिंग ऑर्गन होते हैं। पर अभी जो रिसेंट एक डेवलपमेंट हुआ है वो अगर देखें तो उसने इस पूरी कन्वेंशन को ब्रेक डाउन किया है, जिसमें आईटी कमेटी हेड चेयरमैन जो हैं वो हैं शशि थरूर और बीजेपी मेंबर हैं जिनका नाम है निशिकांत दुबे। उन्होंने एक दूसरे के आमने सामने आकर के इस कन्वेंशन को डिस्ट्रॉय किया है, जो कि अवॉइड करना चाहिए। इशू था कि आईटी कमेटी के सामने ये था कि फेसबुक ऑफिशियल्स को एज अ विटनेस वहां पे बुलाया जाए। इसमें कोई पॉलिटिकल इशू नहीं था, ये आराम से रिजॉल्व किया जा सकता था रूल और प्रैक्टिस के बेसिस पे, अभी तक जो कन्वेंशन था उसके बेसिस पे। और इन चीज़ों के लिए कोई स्पेसिफिक लॉज भी नहीं है कि ये राइट चेयरमैन का है या नहीं है। पर प्रैक्टिसेस जो हैं अभी तक की जो कंडक्ट रही है पार्लियामेंट्री कमिटीज़ की, उसमें एक इंटरनल वर्किंग रूल बन जाते हैं कि जो कुछ भी काम होगा विटनेस से रिलेटेड या फिर उनसे रिलेटेड कोई भी प्रिपरेटरी वर्क होगा, वो उनके लिए जो एक अलॉटेड सेक्रेटरीट होता है कमिटीज़ के लिए, वो डिसाइड करेगा कि कौन विटनेस आएगा कौन नहीं आएगा। फिर उसको फाइनल अप्रूवल दिया जाता है चेयरमैन के द्वारा, कोई डिजायर्ड मॉडिफिकेशन के साथ में कि जरूरत पड़ेगी हाँ कोई चेंजेस करने हैं लिस्ट में तो वो कर लेते हैं। इसके लिए कमेटी के सामने इतना कोई टाइम नहीं होता है कि वो अप्रूवल दे।
ठीक है, क्योंकि कमेटी को जल्दी से स्क्रूटनाइज करना होता है मैटर को। तो अगर इस तरीके की प्रैक्टिस अब अडॉप्ट कर ली गई जहां पे कमेटी मेंबर्स जो हैं वो ऑब्जेक्शन दें कि विटनेस बुलाया जाए या ना बुलाया जाए, तो वो कहीं ना कहीं इस पूरे सिस्टम को ख़त्म करने या डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर सकती है। कहने का मतलब ये है कि जहां पे एक न्यूट्रल विटनेस को बुलाने की बात होती है उससे डिप्राइव कर दोगे आप कमेटीज़ को, अगर इस तरीके की पॉलिटिकल जो बायसनेस को अगर आपने स्क्रूटनी के टाइम पे भी एक तरीके से इम्पोज की तो। तो यहाँ पर अगर हाउस के रूल्स की बात की जाए तो वो भी परमिट नहीं करते हैं कि जो लिस्ट ऑफ विटनेस है वो कमेटी के द्वारा अप्रूव हो। जो रूल 270 है रूल प्रोसीजर, रूल ऑफ प्रोसीजर के अंडर में, वो ये कहता है कि अगर कोई क्वेश्चन उठता है जिसमें किसी भी पर्सन को एज एन एविडेंस आपको बुलाने की ज़रूरत पड़े तो रिलेवेंट पर्पस से इशू कोई आ रहा है रिलेवेंट पर्पज में, तो कमेटी जो है वो स्पीकर को इस बात को रेफर करेगी। मतलब कोई भी रेलेवेंट इशू है, एविडेंस के लिए किसी पर्सन को बुलाना है और उसमें कहीं क्वेश्चन अराइज होता है, तो स्पीकर फाइनल डिसीजन देगा कि एविडेंस को बुलाया जा सकता है या नहीं बुलाया जा सकता, और स्पीकर का डिसीजन जो होगा फाइनल होगा, हाउस का जो स्पीकर है। अब यहाँ पर दो चीज़ें क्लियर हो रही है। नंबर एक कि विटनेस को तभी बुलाया जाएगा और उसी को बुलाया जाएगा जो रेलेवेंट होगा उस पर्टिकुलर इशू पे। इसका मतलब क्या हो गया, स्पीकर यहाँ पर वोट नहीं देखेगा, वो खुद से अपने हिसाब से डिसाइड करके बताएगा। तो कहने का मतलब यहाँ पर जो कमेटी है उसका हेड है, उसको ज़रूरत नहीं है कि वो पूछे अपने मेंबर्स से कि विटनेस बुलाना है या नहीं। दूसरा यहाँ पे आ रहा है कि जो स्पीकर बुलाएगा वो एविडेंस केवल रेलेवेंट होना चाहिए उस क्वेश्चन से कि किस क्वेश्चन से रिलेटेड वो बात है। जैसे कि अभी फेसबुक की बात हो रही है ऐसे। इसका मतलब क्या हो गया कि किसी भी विटनेस का सिलेक्शन जो होगा उसको चैलेंज तभी किया जा सकता है जब रेलेवेंस की बात आए, नहीं तो स्पीकर जो है कमेटी का चेयरमैन जो है उसका ही फाइनल से होगा। उसने अगर कह दिया कि विटनेस आना चाहिए तो वो आएगा। तो कहने का मतलब ये है कि अभी तक अगर पोजीशन देखिए हाउस रूल्स या फिर कमेटी के जो कन्वेंशन है, जो उनकी एक्टिविटीज़ रही हैं, एक्सपीरियंस रहे हैं उनके बेसिस पे, तो प्रेजेंट कॉन्ट्रावर्सीज हैं, इनको अवॉइड करना चाहिए। पार्लियामेंट्री कमेटी को हमेशा सेंसिबल वे में काम करना चाहिए, क्योंकि अभी तक जो हेल्दी ट्रेडिशन आया है जहाँ पे पार्लियामेंट इंस्टीट्यूशंस जो हैं उनको स्ट्रेंथन करने में इन कमिटीज़ का बहुत बड़ा रोल होता है। तो इस तरीके की ओपन कन्फ्रंटेशन जहाँ पे चेयरमैन एक तरफ और दूसरी तरफ मेंबर्स हों, तो ये अनहेल्दी प्रैक्टिसेस हैं, ये डिस्ट्रॉय करती हैं जो यूनिटी पर्पस है उसको, क्योंकि यहाँ पर पॉलिटिकल बायसनेस कहीं ना कहीं अवॉइड करने की ज़रूरत है। तो हमें यहाँ पर ध्यान देने की ज़रूरत है कि जो पर्पस है कि इफेक्टिव फंक्शनिंग हम पार्लियामेंट्री कमेटीज़ हैं उनका इंश्योर कर सकें। ठीक है, तो इस तरीके से आज का अपना Discussion यहीं ख़त्म होता है। Thank you.